हेलो जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे शानदार वीडियो में। इस वीडियो में बात करने वाले हैं एसएससी के न्यू वेबसाइट के बारे में। बहुत सारे कैंडिडेट्स को एसएससी के न्यू वेबसाइट के बारे में तो पता है, लेकिन अभी भी कुछ कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनको एसएससी के न्यू वेबसाइट के बारे में पता नहीं है। वो लगातार जो है एसएससी का ओल्ड वेबसाइट विजिट कर रहे हैं। एसएससी सीजीएल का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, तो जो भी कैंडिडेट सीजीएल की तैयारी करते हैं, सीजीएल का फॉर्म भरना चाहते हैं, तो उनको जो है एसएससी के ओल्ड वेबसाइट के बारे में पता है, एसएससी के न्यू वेबसाइट के बारे में पता नहीं है। ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट हैं जिनको अभी भी एसएससी के न्यू वेबसाइट के बारे में जानकारी नहीं है। तो इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ एसएससी के न्यू वेबसाइट के बारे में, और इस नई वेबसाइट पे आपको ओटीआर कैसे करना है या फिर आप सीजीएल के लिए, एमटीएस के लिए यहाँ पे कैसे फॉर्म भर पाएंगे, आपको कंप्लीट जानकारी मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए आपको जो स्क्रीन पे दिख रहा है ये एसएससी का न्यू वेबसाइट है और लेफ्ट साइड कॉर्नर में देखिए एसएससी ओल्ड वेबसाइट यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। ये देखिए S S C dot N I C dot in, ये एसएससी का ओल्ड वेबसाइट है जहाँ पे आपने रजिस्ट्रेशन किया होगा पहले। हो सकता है अगर एसएससी के किसी भी भर्ती के लिए आपने फॉर्म भरा होगा इस साल के पहले तक, तो यहाँ पे आपने ज़रूर रजिस्ट्रेशन किया होगा। लेकिन अब वो रजिस्ट्रेशन या पासवर्ड आपके किसी काम का नहीं है, क्योंकि एसएससी के इस नई वेबसाइट पे अब एसएससी की कोई भी वैकेंसी आएगी। ये एसएससी का जो ओल्ड वेबसाइट जो भी है आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। यहाँ देखिए छब्बीस फरवरी को ही लास्ट नोटिस जारी हुआ था, वो भी एसएससी के नए वेबसाइट को लेके, एसएससी के नए ऐप को लेके और ओटीआर को लेके, वन टाइम रजिस्ट्रेशन को लेके। उसके बाद एसएससी के इस ओल्ड वेबसाइट पर S S C dot N I C dot in पर कोई भी नोटिस जारी नहीं हुआ है, कोई भी वैकेंसी भर्ती जो है इस वेबसाइट पे नहीं आई है, कोई भी नोटिस जो है इस वेबसाइट पे देखने को नहीं मिला है। यहाँ पे देखिए ये जो है S S C dot G O V dot in, S S C का ये न्यू वेबसाइट है। यहाँ पे एसएससी की नई भर्तियाँ आई है इस साल, जैसे कि C P O phase twelve, S S C C H S L और एसएससी सीजीएल का भी नोटिफिकेशन यहाँ आपको देखने को मिल जाएगा। ये देखिए एसएससी सीजीएल के नोटिफिकेशन से रिलेटेड फुल वीडियो मेरे चैनल पे आप लोग वहाँ जाके देख सकते हैं। तो ये एसएससी का न्यू वेबसाइट है और यहाँ पे जो है सभी कैंडिडेट्स को जो भी एसएससी की नई भर्ती के लिए आवेदन करना चाहते हैं, जिन भी कैंडिडेट्स ने SSC C H S L, S S C C P O, S S C J E, S S C phase twelve के लिए आवेदन किया होगा, उन्होंने यहाँ पे अपना नया O T R one time registration यहाँ पे किया होगा। यहाँ से देखिए यहाँ पे रजिस्टर का ऑप्शन था, उसके बाद यहाँ पे देखिए आपका जो है ये चारों स्टेप आपको करना पड़ेगा ओ टी आर के लिए, वन टाइम रजिस्ट्रेशन के लिए, personal details, password creation, additional details, declaration. उसके बाद जो है यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ, कंटिन्यू करके सबसे पहले आपको पर्सनल डिटेल्स यहाँ पे फिल करना है, फिर आपको पासवर्ड क्रिएशन करना होगा, फिर आपको एडिशनल डिटेल्स करना होगा, फिर आपको डिक्लेरेशन करना होगा, तब आपका जो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। ये चार स्टेप है यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करने के लिए। और बिना रजिस्ट्रेशन किए जो है आप एसएससी के किसी भी भर्ती के लिए यहाँ पे आवेदन नहीं कर सकते हैं। जिन कैंडिडेट्स ने C P O, S S C J E, phase twelve या फिर सी एच एस एल के लिए यहाँ पे फॉर्म भरा है तो उनका रजिस्ट्रेशन यहाँ ऑलरेडी हो गया होगा। उनको बस यहाँ लॉगिन करना है, लॉगिन करके जो है वो सिंपली यहाँ पे जो है फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ से जो है वो अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड डालेंगे और लॉगिन कर लेंगे। और जिन कैंडिडेट्स ने ओल्ड वेबसाइट पे रजिस्ट्रेशन किया था वो यहाँ पे अगर ओल्ड रजिस्ट्रेशन नंबर पासवर्ड डालेंगे तो यहाँ पे उनका जो इनवैलिड या wrong user name password show करेगा। तो यहाँ पे उनको क्या करना है, नया रजिस्टर नाउ पे जाके जो यहाँ नया रजिस्ट्रेशन उनको कर लेना है। अगर रजिस्ट्रेशन करने में उनको कोई भी असुविधा आती है, रजिस्ट्रेशन वो नहीं कर पाते हैं, तो मुझसे कांटेक्ट करके रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करवा सकते हैं। मैंने बहुत सारे कैंडिडेट्स का यहाँ पे रजिस्ट्रेशन किया सीपीओ के टाइम भी और फिर फेस्टिवल के टाइम में भी बहुत सारे कैंडिडेट्स का मैंने रजिस्ट्रेशन करके यहाँ पे दिया है। CHSL के टाइम में भी बहुत सारे कैंडिडेट जो यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नहीं कर पा रहे थे, रजिस्ट्रेशन में उनको इशू आ रहा था, OTR में उनको प्रॉब्लम हो रहा था, तो मैंने जो है ssc के इस नए वेबसाइट पर उनका रजिस्ट्रेशन करके दिया। अगर किन्हीं भी कैंडिडेट्स को रजिस्ट्रेशन को करने में पर्सनल डिटेल्स में, एडिशनल डिटेल्स में, पासवर्ड क्रिएशन में, डिक्लेरेशन में कहीं भी समस्या आती है, चाहे वो नया रजिस्ट्रेशन यहाँ पे कर रहे हो या फिर बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे भी जिनका हाफ रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हुआ है, मतलब उनका पर्सनल डिटेल सबमिट हो गया, रजिस्ट्रेशन नंबर उनका जनरेट हो गया था, लेकिन रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट होने के बाद जो है उन्होंने बाकी का प्रोसेस छोड़ दिया उसमें कि जब CGL की वैकेंसी आएगी या MTS की वैकेंसी आएगी तो बाद में जो है वो यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लेंगे, OTR कंप्लीट कर लेंगे। और वहाँ पे शो भी हो रहा था कि आफ्टर 14 डेज़ जो है यहाँ पे रजिस्ट्रेशन वहाँ पे जो पर्सनल डिटेल्स है वो इरेज हो जाएगा, दोबारा से वो रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। लेकिन जब दोबारा भी वहाँ पे वो रजिस्ट्रेशन करना चाह रहे हैं तो उनका आधार कार्ड ऑलरेडी एग्जिस्ट तो कर रहा है और जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर पासवर्ड उनके मेल पे आया वो जब डालते हैं तो उनका जो इनवैलिड यूज़र नेम या इनवैलिड क्रेडेंशियल शो कर रहा है और वो जो है यहाँ पे लॉगिन भी नहीं कर पा रहे हैं और रजिस्ट्रेशन भी नहीं कर पा रहे हैं। तो आपके साथ यहाँ पे अगर किसी भी तरह की समस्या है, चाहे आपका हाफ रजिस्ट्रेशन हुआ हो या फिर आपको नया रजिस्ट्रेशन करना हो या रजिस्ट्रेशन आपका हो चुका हो, लॉगिन नहीं हो पा रहा हो, आपको किसी भी तरह की समस्या हो ssc के इस नई वेबसाइट पर, तो आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मैंने बहुत सारा वीडियो भी अपलोड किया है ssc के नए वेबसाइट को लेके, ssc के नए वेबसाइट पर OTR को लेके। अगर आपका वहाँ से हो जाता है तो आप लोग देख लीजिए, मैंने वहाँ हर टाइप का वीडियो अपलोड किया है कि OTR कैसे करना है या OTR में जो भी कैंडिडेट्स को इशू आ रहा था हर टाइप के इशू को लेके भी मैंने वीडियो बनाया है। जिस टाइप का भी प्रॉब्लम था कैंडिडेट्स को, तो हर टॉपिक को लेके मैंने वहाँ पे वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। आप लोग वहाँ से जाके देख लीजिए। अगर वहाँ से आपका इशू रिजॉल्व हो जाता है, आपका रजिस्ट्रेशन हो जाता है तो अच्छी बात है। अगर नहीं हो पाता है तो आप लोग मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, टेलीग्राम पे कांटेक्ट करके अपनी समस्या बता सकते हैं, वहाँ से आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा। या फिर इंस्टाग्राम का भी लिंक है, फेसबुक का लिंक है, आप लोग कहीं से भी कांटेक्ट करके अपना OTR करवा सकते हैं। चाहे आपको CGL के लिए करवाना हो, MTS के लिए करवाना हो, SSC GD के लिए करवाना हो, या फ्यूचर में ssc की जो भी वैकेंसी आने वाली है, आपको किसी के लिए भी यहाँ पे अगर फॉर्म भरना हो या ssc की तैयारी आप करते हैं, यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन करना है तो मुझसे कांटेक्ट करके अपना OTR करवा सकते हैं। या किसी भी तरह का अगर आपका इशू है तो आप बता सकते हैं मुझसे जुड़ के। बाकी वीडियो अच्छी लगी और जानकारी अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर ऐसे एक शानदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।